Hello everyone, this is Sapna. Now we are starting question number 2, exercise 12.3. So in this question, Ekta earns rupees 15,000 in 10 days. How much will she earn in 30 days? तो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि एकता ने अर्न करे पंद्रह हज़ार रुपये कितने दिनों में? दस दिनों में। तो अब क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि वो थर्टी डेज़ में कितने अर्न करेगी। सो अगेन टेन डेज़ का आपको पता है इसमें कितना वो अर्न कर रही है, फिफ्टीन थाउजेंड। तो आप पहले गिवन लिख लेंगे, she earn in ten days equals to fifteen thousand. First question की तरह ही होगा बिल्कुल भी, जैसे हमने उसमें एक मीटर की उसमें पहले हमने कॉस्ट निकाली थी, इसमें भी हम पहले देखेंगे कि वन डे में वो कितना अर्न करती है। तो फिफ्टीन थाउजेंड डिवाइडेड बाय टेन आपकी वन डे की निकल आएगी फिफ्टीन हंड्रेड। देन उसके बाद क्वेश्चन में पूछा गया है how much will she earn in thirty days, कि थर्टी डेज़ में वो कितना अर्न करेगी। तो फिफ्टीन हंड्रेड इंटू थर्टी, तो आपका टोटल आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, मतलब कि थर्टी डेज़ में वो फोर्टी फाइव थाउजेंड अर्न करेगी। So this was the question number two. Let's come to the next question.